हेलो फ्रेंड्स, इस video में गाइस d.el.ed से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट डाउट्स को इस video में दूर करेंगे और थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे आपके Exam's के बारे में। देखिए, सबसे पहला तो डाउट आपका यही है कि सेकेंड ईयर वालों की इंटर्नशिप स्टार्ट हो चुकी है, तो अब उनको अपनी इंटर्नशिप डायरियों पर फोकस करना है और जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी अपनी इंटर्नशिप डायरियों को कंप्लीट कर लेना है। और फर्स्ट ईयर वालों की अगर मैं बात करूं तो फर्स्ट ईयर वालों की अभी इंटर्नशिप स्टार्ट होने की कोई भी पॉसिबिलिटीज़ नहीं है, तो उनकी जो इंटर्नशिप है वो जुलाई में स्टार्ट होगी और जुलाई के मंथ में ही कंप्लीट हो जाएगी। तो उनको भी कोशिश यही करनी है कि जो ये पीरियड है जुलाई से पहले तक का, तो इसी में अपनी इंटर्नशिप डायरियों को कंप्लीट करने की कोशिश करनी है ताकि बाद में कोई भी दिक्कत ना रहे। आप जब पुरानी जो इंटर्नशिप डायरियों के जो वीडियोज़ हैं उनके कमेंट्स आप जब देखेंगे तो उनके कमेंट्स में देखेंगे कि इंटर्नशिप कंप्लीट होने के बाद जब आपका फाइनलाइजेशन होता है तब कितनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स स्टूडेंट्स को होती है। आप सेकेंड ईयर के किसी भी स्टूडेंट को पूछेंगे तो वो यही कहेगा कि काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स का सामना उठाना पड़ता है फर्स्ट ईयर वाले स्टूडेंट्स को, क्योंकि उनको इतनी ज़्यादा जानकारी नहीं होती है इंटर्नशिप के बारे में, फाइनलाइजेशन के बारे में। इंटर्नशिप के तुरंत बाद बड़ी आफत फाइनलाइजेशन आएगा, तो उसमें आपको सभी इंटर्नशिप डायरियाँ कंप्लीट आपकी होनी चाहिए और वहाँ पर आपका वाइवा भी होगा, तो उसमें भी आपको थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। तो आपको कोशिश यही करनी है कि इंटर्नशिप डायरियाँ आप खुद से ही कंप्लीट करें ताकि उनके जो मैटर है, उनका जो मैटर है आपके थोड़ा सा दिमाग में रहे कि किस प्रकार से क्या क्या यहाँ पर प्रोसेस इस डायरी में रही है। तो सभी डायरियों के जो वीडियोज़ हैं गाइस चैनल पर अवेलेबल है। आप जब चैनल की प्लेलिस्ट ऑप्शन पर जाएंगे तो आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी B S T C first year और B S T C second year. कोई भी डाउट आपको नहीं रहने वाला है, कंप्लीट डायरियाँ आपको वहाँ पर मिलेंगी, कंप्लीट video, और उनका डिस्क्रिप्शन आप जब चेक करेंगे तो वहाँ पर आपको PDF का लिंक भी मिल जाएगा, जहाँ से आप हर डायरी की PDF डाउनलोड कर पाएंगे। अगर इससे रिलेटेड आपका कोई डाउट रहता है गाइस, तो जैसा कि मैंने पिछले video में भी कहा है कि आप कमेंट में ज़रूर बताएंगे, कमेंट के सभी के रिप्लाई मैं दे देता हूं। और अगर किसी कारणवश रिप्लाई ना दे पाए तो आप जब नया video अपलोड होता है तो उसके कमेंट में आप कर दे ताकि कमेंट जल्दी से दिख जाए। तो ये गाइस ये डाउट आपका यहाँ पर क्लियर हो गया है। और देखिए Exam's जो हैं सेकेंड ईयर वालों के Exam's जून में ही होने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटीज़ है, बट फर्स्ट ईयर की जो Exam's हैं जून में होने के चांसेस कम हैं। जून में अगर फर्स्ट ईयर की Exam's नहीं होंगी तो फर्स्ट ईयर की Exam's जो है अक्टूबर तक होंगी, सितंबर अक्टूबर तक। तो आपको गाइस अपनी जो फर्स्ट ईयर वाले स्टूडेंट्स हैं उनको अपनी तैयारी तो रखनी ही है। अगर जून में भी होती है तब भी आप तैयार रहें और अगर नहीं होती है तब भी आप तैयार रहें। तो आपको कोशिश यही करनी है कि अपने जो सेकेंड ईयर वाले जो पुराने स्टूडेंट्स हैं उनकी फर्स्ट ईयर की सीरीज़ वगैरह अपने आसपास से प्रोवाइड कर लेनी है। और अगर आप मार्केट से परचेस करना चाहते हैं तो मार्केट से भी आपको ले लेनी है। सीरीज़ से आपको क्या करना है कि इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस हैं, आपकी प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस जो आए हुए हैं उसका आपको एग्जाम का पैटर्न पता चलेगा कि किस तरह के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं।
और इस बार किस तरह के क्वेश्चंस एग्जाम में आ सकते हैं तो उन सभी का जो मैटर है वो आपको सीरीज से पता चलेगा, क्वेश्चंस का टाइप पता चलेगा। तो इसलिए गाइस सभी को मैं रिकमेंड करूंगा राजहंस की आपको सीरीज ले लेनी है, जिसमें आप जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं उनको आपको थोड़ा सा सोल्व करके देखना है। और जो आपके सब्जेक्ट्स हैं, सब्जेक्ट्स का भी आपको पता होना चाहिए कि फर्स्ट ईयर में दस सब्जेक्ट हैं तो दसों की दस आपको सीरीज़ आपके पास होनी चाहिए, जिससे आप अपना जो मैटर है सीरीज़ का सबका मैटर आपको देख लेना है। और सेकेंड ईयर की यहाँ पर बात करूँ तो सेकेंड ईयर में नौ सब्जेक्ट्स हैं, बट सेकेंड ईयर में अब की बार संस्कृत भी आपके एग्जाम लगेगी, तो संस्कृत का मैटर भी आपको थोड़ा थोड़ा सोल्व करना शुरू कर देना है। और साथ ही जो आपका लास्ट पेपर यहाँ पर होगा, लास्ट पेपर से सेकंड लास्ट वाला, उसमें आपको सामाजिक और विज्ञान से आपको एक चूज़ करनी पड़ेगी। तो वो आपको अपने जो ट्वेल्थ का, आपने अगर ट्वेल्थ में आपके पास साइंस थी तो आप साइंस ले सकते हैं, और अगर सामाजिक आपके पास आर्ट्स में आप थे तो आप आर्ट्स वाला सब्जेक्ट ले सकते हैं, या फिर अपनी मनमर्जी से कोई सा भी आप सब्जेक्ट ले सकते हैं। कोई भी इसमें पाबंदी नहीं है या कोई भी इसमें दिक्कत नहीं होने वाली है। बट आपको क्या करना है कि अभी से अपनी सीरीज़ को पेज पलटना शुरू कर देना है, सीरीज़ के क्वेश्चंस जो हैं वो देखने शुरू कर देने हैं कि किस टाइप से क्वेश्चंस पिछली एग्जाम्स में आते आए हैं और इस बार किस तरह के क्वेश्चंस आने वाले हैं। और साथ ही देखिए आप पुराने कुछ वीडियोस में देखेंगे तो सेकेंड ईयर वाले स्टूडेंट्स के कमेंट्स, तो उनमें क्या था कि कुछ स्टूडेंट्स ने अपनी लापरवाही के ज़रिए कुछ पेपर्स बैक रह गए, कुछ फेल भी हुए हैं। तो आपको गाइस बिल्कुल भी लापरवाही नहीं करनी है और सीरीज़ में क्वेश्चंस को देखना शुरू कर देना है, ताकि एग्जाम टाइम तक आप कम से कम एक बार अपनी सीरीज़ को देख सकें, ठीक से सारे क्वेश्चंस पढ़ सकें कि एग्ज़ाम पैटर्न क्या रहता है, किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। और एग्ज़ाम में, एग्ज़ाम टाइम में आपको बिल्कुल भी टाइम यहाँ पर नहीं मिलने वाला है। पिछली बार की तरह ही चांसेस हैं कि वन बाय वन, यानी कि हर दिन आपकी एग्ज़ाम हो, यानी कि मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे लगातार आपके एग्ज़ाम्स होने के चांसेस हैं। तो एग्ज़ाम टाइम में आपको बिल्कुल भी टाइम यहाँ पर नहीं मिलने वाला है अपनी तैयारी का, तो अभी से आपको अपनी तैयारी शुरू कर देनी है। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ सारे जो डाउट्स हैं आपके यहाँ पर क्लियर हो गए होंगे। फिर भी गाइस इससे रिलेटेड आपका कोई भी डाउट रहता है कमेंट में आपको जरूर बता देना है। नेक्स्ट वीडियो में हम उसी टॉपिक पर बात करेंगे। और चैनल पर नए हैं तो आपको Subscribe जरूर से कर लेना है और चैनल की प्लेलिस्ट आपको एक बार ज़रूर से चेक कर लेनी है। वहाँ पर आपको सभी सब्जेक्ट्स के नोट्स आपको मिल जाएंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिल जाएंगे और इंपॉर्टेंट जो आपकी डायरियाँ हैं सभी वहाँ पर मिल जाएंगी।